नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ abhishek pundir। अमेरिका के अडानी पर हमले लगातार जारी हैं। पहले हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, 2023 में 150 बिलियन, बिलियन डॉलर का लगभग नुकसान हुआ अडानी को, और एक बार फिर अब अमेरिका की तरफ से, अमेरिका की एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की तरफ से अडानी पर आरोप लगाए गए हैं कि अडानी ने कोई प्रोजेक्ट, ग्रीन एनर्जी का कोई प्रोजेक्ट लेने के लिए 250 मिलियन डॉलर यानी कि, अ, लगभग 2100 करोड़ रुपए की रिश्वत दी है या फिर देने की कोशिश की है। यह खबर आप लगातार, अ, सुबह से सुन ही रहे होंगे, लेकिन मामला यह है कि रिश्वत अडानी ने भारत में दी तो अमेरिका को इतनी मिर्ची क्यों लग रही है? यहां पूरा मुद्दा क्या है उसे समझने के लिए मेरे साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ सहयोगी पंकज प्रसून। बहुत बहुत स्वागत सर आपका, आज आप स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं लंबे वक्त के बाद। तो ये जो, अ, अमेरिका ने एक बार फिर आरोप लगाया है अडानी पर, क्या पूरा मामला क्या है ये?
देखिए, अमेरिका ने आरोप नहीं लगाया है। अमेरिका की जो कोर्ट ने ये कहा है कि अडानी ग्रुप्स ने अमेरिका के कुछ बिजनेसमैन को मिलवाया यहाँ के स्टेट गवर्नमेंट के कुछ ऑफिशियल से और काम दिलाने के एवज में रिश्वत देने की पेशकश की है।
हम्म। हम्म।
ये केस चल रहा है 2021 से और ये मामला भी है 2021-22 का ही।
हम्म।
उसी वक्त वहां एंटी करप्शन एक मतलब मूवमेंट चल रहे हैं और उन्हीं के कुछ लोगों ने वहां अमेरिकन कोर्ट में ये केस फाइल किया था।
हम्म।
अब जब तक आप समझेंगे नहीं कि पूरा केस क्या है और क्या हुआ था, तब तक आप पूरा मामला नहीं समझेंगे।
क्या है,
वो तो एक लाइन में सिर्फ बोल देंगे कि अमेरिकन कोर्ट ने अडानी के खिलाफ वारंट जारी किया।
क्योंकि हम भारतीय कान के बहुत कच्चे होते हैं ना, अमेरिका का उदाहरण लेते हैं हर बार, अमेरिका की कोर्ट ने जो है, आ, इल्जाम लगाए हैं।
नहीं नहीं, वो आप समझिए बात क्या है कि अमेरिका की एक कंपनी है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी में डील करती है, वो भारत आई, उसने अडानी ग्रुप्स के साथ काम करना शुरू किया और उन्हें चाहिए था प्रोजेक्ट्स, रिन्यूएबल एनर्जी का प्रोजेक्ट चाहिए था।
हम्म। ठीक है। हम्म।
किन किन राज्यों में चाहिए था? आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, तमिलनाडु में, जम्मू कश्मीर में और एक तेलंगाना में, ये राज्य थे।
हम्म।
तो अडानी ने कहा कि चलिए हम आपको प्रोजेक्ट्स दिलवाते हैं, और उसके बाद जो आरोप है उस पर मैं बोल रहा हूं, उस कंपनी के अधिकारियों ने कहा कि हमें काम देने के बदले रिश्वत मांगी गई वहां के स्टेट ऑफिशियल्स के द्वारा।
हम्म।
ठीक है, तो ये पूरा मामला जो अमेरिकन कोर्ट में गया तो अमेरिकन कोर्ट ने में जब अधिकारी ने बताया कि हाँ हमने देने की पेशकश की थी, तो इसीलिए पूछताछ के लिए कि आपने दिलवाया ना दिलवाया, अडानी ग्रुप्स को ये किया गया है, समन किया गया है।
हम्म। हम्म।
अब आप देखिए वो राज्य कौन-कौन से हैं।
छत्तीसगढ़ है, उस वक्त 21-22 में वहां भूपेश बघेल की सरकार थी कांग्रेस की।
हम्म।
आंध्र प्रदेश में उस वक्त किसकी सरकार थी? जगनमोहन रेड्डी की।
हम्म।
तेलंगाना में किसकी सरकार थी? के चंद्रशेखर राव की।
हम्म।
तमिलनाडु में किसकी सरकार थी? डीएम की।
हम्म।
ये सारे स्टेट गवर्नमेंट जहां का आरोप है, मैं आज भी आरोप कहूंगा, वो या तो कांग्रेस की सरकारें हैं या इंडी गठबंधन की सरकारें हैं। सिर्फ उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहां बीजू जनता दल की सरकार थी।
हम्म। हम्म।
तो जांच होनी चाहिए वहां कि कांग्रेस की सरकारों ने या इंडिया गठबंधन की सरकारों ने रिश्वत ली या नहीं ली अमेरिकन फर्म से, या किन अधिकारियों ने रिश्वत ली।
बिल्कुल। हम्म। नहीं, अडानी की तरफ से तो ये आरोप बिल्कुल खारिज कर दिए गए।
परेशानी कहां है? अडानी चूंकि कब उन्होंने तो कहा है कि भाई ये बेबुनियाद आरोप है। मैं तो ये कहता हूं कि पहली बार मैं राहुल गांधी के बयान से सहमत हूं, पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। सबसे पहले तो जिन पर आरोप लगे हैं रिश्वत देने के, क्योंकि वो सरकारें हैं, वो जनता के प्रति ज्यादा उत्तरदायी हैं।
हम्म।
किसी प्राइवेट कंपनी के खिलाफ जांच हो, लेकिन उससे पहले उनके खिलाफ जांच हो जो कि जनता के वोट से चुनकर आई है और जिनके अधिकारी रिश्वत खा रहे हैं।
हम्म।
दूसरी बात जो कि मैं महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूं, अमेरिका में इस वक्त चुनाव खत्म हो चुके हैं अमेरिकी राष्ट्रपति के।
हम्म।
जनवरी में डोनाल्ड ट्रंप को सत्ता हां संभालनी है।
शपथ लेनी है।
उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप का देखिए ये ट्वीट आपके सामने जो चल रहा है, इन्होंने साफ साफ कहा है कि कोर्ट में कुछ ऐसे जजों की नियुक्ति की जा रही है जो कि रेडिकल लेफ्ट जजेस हैं।
हम्म।
वो जाते जाते, मतलब जो बिडेन के जाते जाते ऐसा रायता फैला के जाना चाहते हैं वहां कि जिसे समेटने में ट्रंप प्रशासन को समय लग जाए।
हम्म।
दोनों हुए भारत के खिलाफ जिस तरह जज ने जो अडानी के खिलाफ कही है जो फैसला पारित किया है, और मोदी सरकार को जिस तरह से घेर रहे हैं वो पकड़िए, और पकड़िए रशिया के अंदर जाकर जिस तरह से मिसाइल अटैक किए गए, और रशिया का आरोप है कि अमेरिका ने करवाए।
हम्म।
अब मैं न्यूक्लियर वॉर करूंगा दिसंबर में, न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल करूंगा। तो कुल मिलाकर ये दो देश ऐसे हैं जिनका डोनाल्ड ट्रंप के साथ बहुत अच्छा रिश्ता है, दोनों देशों ने स्वागत किया था। वही है कि जो बिडेन जाते जाते ऐसा माहौल पैदा करना चाहते, इतना तनाव पैदा कर देना चाहते हैं भारत की मोदी सरकार के साथ और रशिया की पुतिन सरकार के साथ, जिसे संभालने में डोनाल्ड ट्रंप को वक्त लग जाए। ये अमेरिका की इंटरनल पॉलिटिक्स ज्यादा है भारत को लेकर। वो जो आप देख रहे हैं यहां, उनका तो अपना इकोसिस्टम चलता ही है। चार बजे का वक्त है, चार बजे हमें से अधिकतर लोग सोए रहते हैं।
हम्म।
अचानक आप जाके ट्विटर खंगालिए, जुबैर का देखिए, और जो भी उस लेफ्ट इकोसिस्टम में है, अचानक एक साथ सबने एक तरह के ट्वीट किए हैं।
हम्म। हम्म।
इशारा किसने किया?
मैं चाहता हूं कि दर्शक जाके देखें, चार बजकर उनतीस मिनट पर जुबैर का ट्वीट आता है, चार बजकर उनतीस मिनट से लेके चार बजकर चालीस मिनट तक सुबह कौन जागता है, एक साथ सबके ट्वीट आ रहे हैं। समझ में नहीं आ रहा कि वो स्पॉन्सर्ड है कहीं ना कहीं से। और बार बार दरअसल उनका जो लेफ्ट लॉबी है, चाहे वो सोरोस फंडेड लॉबी जिसे मैं बोलता हूं या फिर वो वो जो लॉबी है, उनका टारगेट भारत का बाजार है।
हम्म हम्म
वो जाते जाते भारत को नुकसान पहुंचाकर जाना चाहते हैं।
हम्म
ये चीजें आप समझिए।
ठीक है, लेकिन यहां यह भी बताइएगा कि पहले तो अडानी पर 2023 में हमला किया गया, फिर उसकी सेबी की जांच की बात आई, सेबी ने जांच की, सेबी ने क्लीन चिट दे दी, तो माधवी बुच को लपेटे में ले लिया कि भाई जिस आपने कोतवाल से आप ये करवा रहे हैं, जांच करवा रहे हैं, वही भ्रष्ट है। उसके बाद फिर अडानी, और इसके जो है इसका परिणाम क्या हुआ कि जो 600 बिलियन के बॉन्ड्स अमेरिका में थे डोना इसके अडानी के, वो उन्होंने रद्द कर दिए, वो वापस ले लिया। हमारे अमेरिका का ऐसा आरोप लगा के अमेरिका से उगाई करके भारत में जो है ये पैसा रिश्वत के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो लगातार एक एक कर, पहले अडानी, फिर सेबी, फिर अडानी।
नहीं नहीं, आप टाइमिंग देखिए। जब जब मैं दिल्ली में आता हूं चुनाव के बाद, तब तक अडानी का एक प्रकरण आता है। पिछली बार भी मैं इसी ऑफिस में मौजूद था, उससे पहले लोकसभा चुनाव के दौरान भी इसी ऑफिस में मौजूद था, इसलिए मुझे ज्यादा याद है।
जी।
जब जब इस देश में चुनाव होते हैं या रिजल्ट आने वाला होता है, तब तब एक अटैक होता है। पहली बात तो मैं टाइमिंग को लेकर कह रहा हूं कि ऐसा क्यों होता है।
हम्म
क्या यह महज संयोग है कि अडानी के खिलाफ चार बार अटैक हुए, तीन बार हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और ये चौथी बार ये अमेरिकन कोर्ट का सहारा लिया। अभी वक्त क्या है, राज्यों के विधानसभा चुनाव बस खत्म हुए थे, अंतिम दिन ये अटैक आया है। वो कब आया है? जब महाराष्ट्र में विपक्ष पर बिटकॉइन स्कैम वाला जो आरोप लग रहा था उसे काउंटर करना।
आरोप लगा।
महाराष्ट्र, देखिए सारी लड़ाई जो है ना वो धंधे की लड़ाई है, पैसे की लड़ाई है, बिजनेस की लड़ाई है।
हम्म पैसे की है। हम्म
वो एक और ऐसा ग्रुप है जो कि वाया दुबई इन्वेस्ट कर रहा है अपने इकोसिस्टम के लिए, वाया जॉर्ज सोरोस या फिर डीप स्टेट जो ये इन्वेस्ट कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा कि मैं आते ही डीप स्टेट के सारे जो कारगुजारियां हैं, काले कारनामे हैं, उस पर रोक लगाऊंगा।
हम्म
कौन है डीप स्टेट? क्यों अमेरिका के जो पूर्व सीआईए के डायरेक्टर हैं डोनाल्ड ट्रंप से इतना चिढ़ते हैं, वजह क्या है? ये समझिए धंधा।
हम्म
और बार बार टाइमिंग देखिए। अच्छा बताइए, राहुल गांधी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने कहा अडानी की अरेस्टिंग होनी चाहिए।
जी। हाँ, उसी पर मैं आ रहा था।
हाँ, तो क्या राहुल गांधी ने यह भी कहा कि जिन राज्य सरकारों ने रिश्वत दी है या जिन अधिकारियों ने रिश्वत ली है उन, उनकी भी अरेस्टिंग होनी चाहिए? ये तो अपने घर के हैं ना,
हम्म
क्यों नहीं होनी चाहिए? उस वक्त आंध्र प्रदेश में जगन मोहन रेड्डी की सरकार के जिन ऑफिशियल्स ने लिया या डीएमके के जिन नेताओं या अधिकारियों ने पैसा खाए होंगे या फिर कांग्रेस के जिन अधिकारियों ने पैसा खाए होंगे, उनकी अरेस्टिंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? करो ना अरेस्ट सबको, एक तरफा क्यों?
इस बार फंस गए हैं।
हम्म।
अगर जांच होती है तो जिन जिन राज्य, चूंकि स्टेट गवर्नमेंट्स की बात है, इसमें केंद्र की सरकार से कुछ लेना देना ही नहीं, पूरी आप जजमेंट पढ़िए वहां पे।
हम्म।
और जजमेंट ने यह नहीं कहा कि दोषी हैं, जजमेंट ने यह कहा कि आपका बयान है उससे भी पूछताछ होनी चाहिए, आइए आप पेश होने का है वो।
हाँ। आरोप लगाया बस। आखिरी सवाल प- पंकज जी, गिरफ्तार हो सकते हैं अडानी या नहीं? क्योंकि सिर्फ इस आरोप लगने मात्र से, इस खबर आने मात्र से अडानी का जो मार्केट था वो तकरीबन सवा दो लाख करोड़ घट गया।
हम्म
इतने कानों के कच्चे हम हैं। 2023 में जो तीन हमले हुए, 24 में भी हमले हुए हिंडनबर्ग के, उसके बाद अडानी ने खुद को साबित किया, फिर उस पोजीशन पर आए जिस पोजीशन पर वो थे। लेकिन हिंदुस्तान के लोग ऐसे हैं कि वो आज भी सिर्फ अमेरिका का ही उदाहरण लेकर चलते हैं। अमेरिका ने कहा है तो सही होगा, सवा दो लाख करोड़ डूब गए।
नहीं देख, इंडिया का जो मार्केट है वो सेंटिमेंट्स पे चलता है कि आपको ओवरऑल अगर कल को ये लगे कि abhishek pundir डूबने वाले हैं तो धड़ाधड़ बिना जाने सुने पैसा निकालेंगे। कुछ लोग अफवाह भी फैलाते हैं कि वो डूबने वाले हैं। इस तरह सेंटिमेंट का मार्केट है।
हम्म।
दूसरी बात जो महत्वपूर्ण बात मैं ये कहना चाहता हूं कि जिन लोगों का नुकसान हुआ वो किसके लोग हैं, किनके पैसे लगे हैं। भारत का मार्केट गिरेगा, ओवरऑल अगर शेयर बाजार गिरेगा तो नुकसान किसको है? हिंडनबर्ग को नुकसान है या अमेरिकी कोर्ट को नुकसान है या भारत के बाजार को नुकसान है?
भारत का बाजार क्रैश होगा, जाहिर सी बात है, दोनों को क्या नुकसान है देश का।
नुकसान किसका है? देश का। पैसे किसके हैं? देश के लोगों के लगे हुए हैं, जो शेयर होल्डर से लगे हुए हैं। और जब तक कोई खबर पक्की ना हो कि हुआ क्या है, फिर रिकवर करेगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, जैसे जैसे लोगों को पता चलता जाएगा रिकवर करेगा।
हम्म।
मैं बार बार बोलता हूं कि अपने बयानों से, अपने कारगुजारियों से, सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह इस तरह करके भारत के बाजार को लाखों करोड़ का नुकसान करवा चुके हैं राहुल गांधी।
हम्म।
इतना कैसे वो अर्न करेंगे मुझे नहीं पता, लेकिन नुकसान तो करवा देते हैं। और उसके बाद उसके बाद मैं बार बार बोल रहा हूं, जब अमेरिका का जो होने वाला राष्ट्रपति ये कह रहा है कि ये रेडिकल लेफ्टिस्ट जज है, जब एलन मस्क ये कह रहे हैं कि इंडीड बिल्कुल आपने सही कहा कि ये जाते जाते रायता फैलाना चाहते हैं, अमेरिका के संबंध खराब करने चाहते हैं भारत के साथ, रशिया के साथ, इस तरह के देशों के साथ जिससे डोनाल्ड ट्रंप के अच्छे रिश्ते हैं, खराब करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं।
राहुल गांधी
ये वहां का जो टॉप एडमिनिस्ट्रेशन कह रहा है, और हम क्या कर रहे हैं, उस गिरफ्त में फंस रहे हैं।
फंस जाते हैं।
वेट एंड हैव पेशेंस, ये दो बहुत बड़ा ये जो आपका एसेट हो सकता है। खबर आ गया, हो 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 करना शुरू कर दिया। और अपने यहां नहीं है क्या, सोरोस के पेरोल पे, लेफ्ट के पेरोल पे नहीं है लोग क्या?
बिल्कुल।
और वो कैसे करते हैं, बिना जाने सुने बस शुरू कर देंगे, अडानी का मोदी, मोदी का अडानी, ये देखिए मार्केट में हमारा जो बिजनेसमैन है वो बेईमान है। अच्छा, हमारा बिजनेसमैन जो भारत का बिजनेसमैन होता है वो बेईमान होता है, और जो बाहर से पेप्सी कोला नेस्ले बेचने आते हैं वो सब ईमानदारी के पुतले होते हैं। मैं एक बार एक सवाल बार बार इस देश के दर्शकों से पूछना चाहता हूं कि हमेशा अटैक पतंजलि, अडानी, अंबानी जो भारत के बिजनेसमैन है उन्हीं पे क्यों होता है? मल्टीनेशनल कंपनी के किसी बिजनेसमैन के खिलाफ ये सब कांग्रेसी क्यों नहीं कुछ बोलते?
वो इसलिए कि उनके जो गॉडफादर है उनके देशों की कंपनियां हैं, उनको नुकसान ना हो।
बिल्कुल।
हमेशा स्वदेशी बिजनेसमैन को क्यों परेशान करना? किसी विदेशी के बिजनेसमैन के खिलाफ एक शब्द सुना है आपने? एक शब्द। कोका कोला क्या बेच रहा है वो? वो जहर ही तो है। वो कीड़े वाला जो चॉकलेट बेचता है वो क्या है? वो जहर ही तो है। पर ये जांच हमेशा करवाएंगे पतंजलि के खिलाफ आयुर्वेदिक प्रोडक्ट कैसे बेच रहा है। वो हमारा देश का कोई बिजनेसमैन इतना बड़ा कैसे हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया में जाके पोर्ट खरीदे, अफ्रीका में पोर्ट खरीदे, अमेरिका में घुस के पोर्ट खरीदे? ये इनकी चिढ़ है। हमेशा ये चाहते हैं कि बाहर के लोग आके हमारे यहां से लूटे, कोई भी आप देखिए, एक भी बिजनेसमैन जब भारत में आगे बढ़ने लगेगा तो एक ही तरह के लोग बार बार उसे टारगेट करेंगे, कोई भी हो।
लूट के और ले जाएं। हम्म।
मैं सीरीज ऑफ नाम गिना सकता हूं। जब हमारे देश ने वैक्सीन बनाना शुरू किया तो अडर पूनावाला के खिलाफ कौन अटैक कर रहा था?
यही पूरा इकोसिस्टम था।
उन्हें चाहिए था वही स्पुतनिक और बाहर बाहर से एड। हमारे देश का बिजनेसमैन कुछ अच्छा करता है तो तकलीफ इन्हें क्यों होती है? ये बार बार ये चीज समझने की जरूरत है।
बिल्कुल। तो अमेरिका में 50 जिले हैं, उन जिलों में से भी न्यूयॉर्क शहर, एक शहर की एक छोटी सी कोर्ट में यह सुनवाई हुई 2021 में, जैसे बताया गया मामला चला था, सुनवाई हुई और अब उसमें यह आरोप लगाया गया कि आपने रिश्वत दी है या हो सकता है, गौर करिएगा शब्दों पर, हो सकता है आप रिश्वत देने की कोशिश कर रहे थे। अब मामला भारत का है, भारत में अडानी रिश्वत देने की कोशिश कर रहे थे या दे रहे थे। भैया अमेरिका आपको मिर्ची क्यों लग रही है? क्योंकि धंधा सारा व्यापार का है, पैसे का है। जैसा बताया कि ये लेफ्ट लिबरलों का जो इकोसिस्टम है वो कैसे स्वदेशी व्यापारियों को, बिजनेसमैन को टारगेट करता है। लेकिन आपसे गुजारिश है कि किसी भी चीज पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, उसके डीप में जाएं, जाने कि आखिर है क्या। ऐसे ही हिंडनबर्ग ने किया था, ऐसे ही अमेरिकी कोर्ट ने किया है। नुकसान भारत का है, आम लोगों का है, जिनका मार्केट में पैसा लगा है। आरोप का खंडन कर चुके हैं अडानी की तरफ से।
आखिरी लाइन, आखिरी लाइन, आखिरी वाक्य में बोल के जाना चाहता हूं। राहुल गांधी बोलते हैं कि बीजेपी की फंडिंग अडानी से हो रही है, साथ साथ उन्हें यह भी बताना चाहिए कांग्रेस की फंडिंग कहां से हो रही है। जॉर्ज सोरोस से। जवाब दें।
बिल्कुल दर्शकों, ये पूरी चर्चा आपको कैसी लगी? क्या आपकी इस पर राय है? कैसे अडानी पर लगातार हमले किए जा रहे हैं? अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।